वेलकम बाक तो हॉबी सेंट्रल यूटूब चानल जैसे कि हमने पिछले वीडियो में बताया था हमारे पास Praxis की TRX4 M Defender वर्शन भी है तो आज हम उसको अन्बॉक्स करेंगे तो यह रहा उसका बॉक्स यह मॉडल छे कलर्स में अविलिबल है रेड, ब्लू, ग्रीन, ब्राउन, ओरेंज और यालो कलर हमारे पास ओरेंज कलर है और इसमें भी आपको एक 2S लाइपो बैटरी और चार्जर इंक्लूड़ेड है क्लिपलेस पॉडी मेकानिसम है और इसमें LED लाइट भी आते हैं फैक्टरी से तो बॉक्स को ओपन करते हैं सबसे पहले, as always, एक instruction manual है इसमें सारी information है, model के बारे में और एक basic सा tool set है यह है गाड़ी का radio transmitter Traxxas का standard 2.4 GHz 2-channel radio system है और यह है model का 2S LiPo battery 750 mh का है और आप निकालते है model को बाहर तो क्यूंकि यह model 1-18 scale का है आप इसको घर पे या बाहर आराम से चला सकते हो और मजा ले सकते हो और जैसे कि हमने कहा है इसका क्लिपलेस पॉडी मेकानिसम है आप इसको easily mount कर सकते हो और निकाल सकते हो जैसी से और क्यूंकि एक officially licensed product है इसके जो body की detailing है वो काफी accurate है जैसे कि आप देख सकते हो पीछे fuel can, एक display wheel, ladder उपर की तरफ एक carriage भी दिया होगा है तो आगी के साइड एक bumper है प्लास्टिक का जिसमें LED lights है साइड की तरफ एक high mount exhaust है और claddings भी है wheels के उपर नीची की तरफ यहां हम देख सकते हैं इसका clipless body mechanism तो body पे आप देख सकते हो कि यहां पे एक hook जैसा plastic का part है जो mount होता है चासी पे फिर इसका suspension oil filled है और soft है क्योंकि यह crawler है इसकी chassis जो है वो steel की है इसमें जो electronic speed controller है वो एक all-in-one unit है तो receiver भी एक EAC का part है बाग की इसके tires भी काफी soft और grippy compound के हैं तो crawling में थोड़ा help करते हैं suspension travel आप देख सकते हो फिर यह है इसका brushed motor और यहां पे इसका steering servo नीची की तरफ plastic के links है काफी flexible है तो impact वगेरा काफी अच्छे से absorb कर लेंगे और बागी की जो drive shaft है वो भी plastic में है पिर यहां पे बीच में battery को mount करनी की जगह है आपको सिर्फ वो rubber strap को उपर करना है और बैटरी को fix करना है और इसमें कोई on-off switch नहीं है आपको directly battery को plug-in करना EAC पर और अपको model on हो जाएगा और इसके जो lights है वो actually आगे के bumper पर है जो lights body पर है वो functional नहीं है तो guys यही थी Traxxas की TRX-4M Range Rover Defender version Ford Bronco और यह काफी same है इनकी सिफ body अलग है हलाकि Defender version में आपके पास color options ज्यादा है तो आपको किस type की body पसंद है आप वो इस आप से model select कर सकते हो I am sure आपको यह video अच्छा लगा होगा Please video को like करो और अगर आप channel पर पहली बार आए हो तो subscribe करो So thanks a lot for watching, मिलते हैं अगले video में Cont пользовat अणिद करें ट्रे ठाव सरव के करी के मा-वे MINजा है I am 2 अगर यह, क्रूंचर ट्रीजरों कर ृप Bennett And